जो लोग कटिंग को ग्रो नहीं कर पाते तो एक ये ऐसा प्लांट है जो कि हर कोई ग्रो कर पाएगा कटिंग से। तो वीडियो पूरा एक साल का update के साथ होने वाला है। कलियां, फूल, रूट सब आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिएगा, नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसी ही नई अपडेटेड और रिजल्ट के साथ वीडियोस जो है मेरे चैनल पे आती रहती है प्लांट से रिलेटेड। तो ये कुछ कटिंग है पिंक वाले चंपा की, तो चलिए इनको ग्रो करते हैं Growbag के अंदर। यहाँ पे मैंने जो है ना Growbag लिया है ट्वेल्व बाय ट्वेल्व इंच का। अगर ज़्यादा डिटेल्स आपको चाहिए इन ग्रो बैग्स के बारे में, आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में इनका लिंक मिल जाएगा। पहले से ही मैंने इस पर डिटेल वीडियो बनाया हुआ है। तो Growbag के बेस में मैं हमेशा किचन वेस्ट डालती हूँ ताकि ऊपर से ज़्यादा खाद देने की ज़रूरत ना पड़े और Growbag भी जो है वो हमारा थोड़ा सा हल्का रहे। बस जो नॉर्मल मिट्टी रहती है और थोड़ी सी गोबर की खाद मिली हुई है, उससे मैंने इस Growbag को फिल कर दिया है। ये एक ऐसा प्लांट है जिसकी कटिंग आप किसी भी मौसम में कभी भी लगा सकते हैं। ज़्यादा धूप या फिर ज़्यादा ठंड के टाइम पे आप कोशिश करें इसको थोड़ा शेडी एरिया में रख दें, लेकिन तब भी ये चल जाती है। किसी भी टाइप के मिट्टी में, किसी भी टाइप के गमले में आप इसको आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो ये कटिंग्स ना मैं एक पार्क से लेकर आई हूँ, वहाँ पे थोड़ी प्रूनिंग वगैरह चल रही थी तो वो माली से मैंने ये कटिंग्स ले ली थी। इसको जब हम कट करते हैं ना तो इसके बेस में से एक वाइट डिस्चार्ज निकलता है। इसके डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से आपको बचना है, ये थोड़ा जहरीला होता है। और ना इसको थोड़े दिन के लिए आप सूखने दें छाया में। जब थोड़ा सा नीचे का पार्ट जो है वो ड्राई हो जाए तब आप इसको मिट्टी में जो है ना ऐसे सिंपली दबा देना है और कुछ नहीं करना है। कोई रूटिंग हार्मोन वगैरह, हल्दी वगैरह कुछ नहीं लगाना। हमेशा जो कटिंग्स है ना वो एक से ज़्यादा ही ट्राई करनी चाहिए हमको, क्योंकि कटिंग्स का रेट हमेशा 80 टू 90 परसेंट रहता है। अच्छे से पानी देने के बाद मैंने इसको ऐसे ही ओपनली छत पे ही रहने दिया, क्योंकि मैंने कटिंग्स मार्च एंड में लगाई थी तो तब परफेक्ट मौसम रहता है, तो मैंने इसको ओपनली ऐसे ही रहने दिया छत पर, जहाँ पे इसको फुल डे का धूप मिलता रहा। और स्टार्टिंग से लेकर आखिर तक भी ना ये अभी तक भी पूरा छत पे ही रहा है प्लांट, जहाँ इसको पूरे दिन की धूप मिलती है। वैसे भी इस प्लांट को ना फोर टू फाइव जो रहती है आर की सनलाइट मिलनी चाहिए। और अभी update देखिए, एक महीने के बाद जो है सब में स्प्राउटिंग होने लगी है, लीव्स निकल रही हैं। इसको ग्रो करने के लिए थोड़ी पुरानी सी जो स्टेम रहती है वो लें, नया जो निकलता है वो स्टेम ना लें। नीचे का जो बेस रहता है ना उसका सूखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप उसको लगाएं, नहीं तो उसमें फंगस हो जाएगा, फिर रूटिंग स्टार्ट नहीं होगी। कटिंग जब भी आप लगाते हैं ना तो हमेशा जो है ना पत्ते आपको पहले ग्रो होते हुए नजर आएंगे, तो आप उससे खुश मत हो जाइएगा, क्योंकि नीचे जो रूट्स हैं वो नहीं बनी होती हैं तब तक, वो थोड़ा टाइम लेती हैं, तो उसको निकालना नहीं है और गमले को भी नहीं हिलाना है। जहाँ पे वो रखा हुआ है वहीं प्लेस रहने दीजिए उसको, नहीं तो हिलाएंगे छोटी-छोटी जड़ें बनने लग जाती हैं, वो टूट जाएंगी और फिर कटिंग जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगी और फिर ग्रो नहीं करेगा प्लांट। तो ऐसा ही देखिए ये जुलाई में कुछ जो तीन कटिंग है ना हमारी नहीं चली। ऊपर तो इसमें दिखाया था स्टार्टिंग में कि ग्रो कर रहा है, बट इसमें रूट्स नहीं बनी, रूट रॉट हो रहा है, मतलब स्टेम रॉट हो रही है।
तो अब ये नहीं चल रहे, तो मैंने इनको हटा दिया। बट ये फिर भी अभी भी ग्रीन है, अगर मैं इनको लगे रहने दूंगी, थोड़ा सा इसका कट करके जो सड़ गया है पार्ट उसको कट करके लगा दूंगी तब भी ये चल जाएगा। बट अब इतने सारे इसमें हो गए हैं प्लांट तो मुझे इतनी ज़रूरत नहीं है, तो मैंने हटा दिए। तो अब सेवन कटिंग्स में से ना फोर कटिंग रह गई हैं जो सर्वाइव करी हैं। तो अब है स्टार्टिंग ऑफ सितंबर, देखिए इसमें बर्ड जो है बन गई है, लेकिन अभी तक केवल एक ही प्लांट में जो है कली आ रही है, क्योंकि एक ही गमले में इतने सारी कटिंग लगी हुई है तो कहाँ कहाँ से एनर्जी मिलेगी, तो एक ही प्लांट सारी एनर्जी ले रहा है। बाकी प्लांट भी जो है वो हल्की फुल्की ग्रोथ दिखा रहे हैं, लेकिन बट इतनी नहीं जितनी कि ये वाला दिखा रहा है जिसमें बर्ड्स बन गई हैं। और जो ये फूल है ये सितंबर एंड में खिल गया। इसका फूल जो है वो एक हफ्ते से ज़्यादा रहता है, इसमें अच्छी सी खुशबू आती है। कभी कभार इनमें जो है ना बीज भी बनते हैं कुछ इस तरह से, लेकिन वो हर फूल के बाद बने वो ऐसा नहीं है, गमले में बने वो तो बहुत ही रेयर होता है। तो इसके अंदर ना आराम से सात आठ महीने के बाद में कटिंग के अंदर आपको फूल देखने को मिल जाते हैं, अच्छे से ग्रो कर जाता है प्लांट, सेटल हो जाता है आपके पास। और अब अक्टूबर के टाइम पे कितनी सारी इसमें ब्रांचेस बनती जा रही हैं, और जैसे जैसे ठंड का टाइम जो है वो नज़दीक आ रहा है तो इसके जो फूलों का साइज़ है वो छोटा होता जा रहा है। और अब ये टाइम है फेब्रवरी का, जब ये ठंड से जो है वो थोड़ा थोड़ा निकलता हुआ बाहर आ रहा है। कुछ ही पत्ते इसने गिराए थे, ज़्यादा नहीं गिराए थे, बट हाँ की ग्रोथ नहीं करता ये, तब इसका स्लीपिंग टाइम होता है विंटर का, तब बस थोड़ा सा अनहेल्दी सा लगता है, क्योंकि समर ग्रोइंग प्लांट होता है तो इसको धूप बहुत पसंद रहती है, कोहरा फोग ठंड इसको ज़्यादा पसंद नहीं है। और ये है टाइम मार्च का, फूल जो है अच्छे से खिल रहे हैं और देखिए फूल का कलर कितना अच्छा निकल के आया है अप्रैल टाइम में। तो जो मेरी पांच कटिंग बच गई थी वो सारी चल गई थी और वो मैंने इधर उधर जो है ना लोगों को दे दिए। क्या करना एक ही गमले के अंदर इतने सारे प्लांट्स को रख के। तो ये वाला जो चंपा की वैरायटी है बिल्कुल बंधा के ग्रो करती है, बुश की तरह ग्रो करती है, ज़्यादा इसकी ब्रांचेस में गैप नहीं होता है, एकदम से पेड़ नुमा सा छोटा सा बॉन्साई बनता जाता है। और मौसम के हिसाब से इसका जो कलर है फूलों का चेंज होता रहता है, साइज भी चेंज होता है, लेकिन फूल अभी तक इसी में आए हैं क्योंकि इसी ने सारी एनर्जी ली है।
ये इसकी जो जड़ें हैं वो ज़्यादा फैलती हैं, जब सेटल हो जाता है तो कोशिश करें दो साल के बाद में इसकी जड़ों को काट के वापस रिपॉट कर दें।
कोई भी पेस्ट अटैक नहीं है इस प्लांट के ऊपर, लेकिन विंटर्स के टाइम पे थोड़ा सा इस पे ब्राउन स्पॉट्स हो जाते हैं पत्तियों के ऊपर, लेकिन वो टाइम के साथ अपने आप चले जाते हैं। मैंने केवल खाद में इसको liquid fertilizer दिया है जो कि मैंने खुद ही घर पे ही फल और सब्जियों के छिलके से तैयार करा, वो इसको दिया और कुछ मार्केट का नहीं दिया। तो एक ये अच्छे से ग्रो किया है इसमें, तो थोड़ा सा टेढ़ा जा रहा है ये वाला प्लांट मेरा, तो रेनी सीजन में इसको निकाल के वापस से सीधे करके मैं ग्रो करूँगी, वो भी ज़रूर शेयर करूँगी आपसे। तो बने रहिए चैनल के साथ में। Thank you for watching.